तो गाइज़ ये है चार सौ रुपये का gorilla tripod और ये है नौ हज़ार रुपये का डीजेआई का स्मार्टफोन gimbal. बेसिकली आज की इस वीडियो के अंदर दोनों को कंपेयर करने वाले हैं, कौन सा हमारे मोबाइल को ज़्यादा स्टेबलाइज कर पाता है, किसके अंदर हमारी वीडियो ज़्यादा स्मूथली रिकॉर्ड होती है, चार सौ रुपये वाले में या नौ हज़ार रुपये वाले में। तो दोनों की लाइव टेस्टिंग आज की इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं और वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। तो चलिए फ्रेंड आज का वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले फ्रेंड आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली ऐसी अमेजिंग वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड आज का वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड दोनों की टेस्टिंग करने के लिए हम अपने घर से थोड़ी दूर पर हमारे खेतों की तरफ गए और वहाँ पर हमने दोनों की अच्छे से टेस्टिंग की, gorilla tripod की और gimbal की भी। हमने एक कच्चे रास्ते पर दोनों से वीडियो को शूट किया, जो कि अभी आपको मैं आगे वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ। तो गाइज़ अभी हम आ चुके हैं हमारे खेतों की तरफ। आप देख रहे हैं ये वाला जो है हमारा खेत है और यहाँ पर जो है इसी रोड के ऊपर हम अपने gorilla tripod से और gimbal से वीडियो को शूट करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइज़ ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये हमने शूट किया gorilla tripod से, जो कि चार सौ रुपये का कोई भी आप ऑनलाइन स्टोर से ख़रीद सकते हैं, अमेजोन फ्लिपकार्ट पे आपको आसानी से ये चार सौ से साढ़े चार सौ रुपये के आसपास जो है मिल जाएगा। तो ये जो वीडियो आप देख रहे हैं हमने फर्स्ट टाइम ऐसे किसी रास्ते पे चल के जो है वीडियो शूट किया है। आज से पहले हमारा यहाँ पर जो कोई एक्सपीरियंस नहीं था कि ऐसे जो है हम हाथ में ट्राइपॉड पकड़कर वीडियो शूट करते हो। तो ये जो वीडियो आप देख रहे हैं हमने फर्स्ट टाइम इसको यूज़ किया था, हम फर्स्ट टाइम ऐसे वीडियो बना रहे हैं। तो जैसा हमसे वीडियो बन पाया वैसे हमने वीडियो को जो है बनाने की कोशिश की और जैसे जैसे हम आगे चलते जा रहे थे हमारा हाथ भी हिल रहा था, तो वीडियो के अंदर ज़्यादा जो है हमें स्टेबलाइजेशन देखने को नहीं मिलती है। हालांकि अगर हमें थोड़ी प्रैक्टिस होती, थोड़ा और एक्सपीरियंस होता तो थोड़ा और अच्छे से हम वीडियो को रिकॉर्ड कर पाते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है काफ़ी हद तक जो है हमने कोशिश की लेकिन ज़्यादा नहीं हो पाया। तो आप देख रहे हैं कुछ इस तरीके से जो है आप gorilla tripod से वीडियो को शूट कर पाएंगे। उसके बाद फ्रेंड ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये हमने हमारे डीजेआई के gimbal से शूट किया है। ऐसे हमें gimbal से वीडियो को शूट करने का कोई एक्सपीरियंस नहीं था। और ये जो gimbal आप जो देख रहे हैं जिससे हमने वीडियो को शूट किया ये अभी हमने परचेज़ किया था, जिसका वीडियो मैंने अभी पीछे अपने चैनल के ऊपर बनाकर डाला था। तो इसका भी हमें कोई एक्सपीरियंस नहीं था, हमने फर्स्ट टाइम इस तरीके से किसी रास्ते के ऊपर जो है वीडियो को शूट किया था। तो आप जो है यहाँ पर देख सकते हैं, मैं स्टेबलाइजेशन की बात करूँ तो यहाँ पर स्टेबलाइजेशन काफ़ी अच्छी है और काफ़ी अच्छे से हम अपनी वीडियो को शूट कर सकते हैं। और अभी जैसे यहाँ पर मैं थोड़ी सी आगे चल के और थोड़ा फास्ट करने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ पर जो है वीडियो में जो है काफ़ी अच्छी स्टेबलाइजेशन हमें देखने को मिलती है। तो गाइज आपने देखा हमने gorilla tripod को भी यूज़ किया और डीजेआई के gimbal को भी यूज़ किया। अगर हम स्टेबलाइजेशन की बात करें तो gimbal के अंदर प्लस पॉइंट बनता है, क्योंकि इसके अंदर जो हमारा मोबाइल है वो काफ़ी बैलेंसिंग में रहता है और जो हमारी वीडियो वो हमें काफ़ी ज़्यादा जो है स्मूथली मिलती है। और अगर मैं इसकी बात करूँ तो पिछले एक साल से करीबन मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, काफ़ी अच्छा है। मैं कभी ब्लॉगिंग नहीं करता, बट कभी मुझे अपने टेबल के ऊपर मोबाइल को रख के वीडियो शूट करना है तो सिंपली इसको ओपन करते हैं और इस तरीके से अपने मोबाइल को क्लैम्प करके ईजिली जो अपनी वीडियो को शूट कर लेता हूँ। बट अगर यही काम हमें gimbal के साथ करना पड़ जाए तो पहले इसको निकालो, उसके बाद नीचे ये इसका जो छोटा ट्राइपॉड है ये लगाओ, उसके बाद क्लैंप लगाओ, इसके अंदर अपने मोबाइल को लगाओ, फिर इसको ऑन करो और फिर इसके मोड्स वगैरह चेंज करो, तो थोड़ा टाइम तो लगता है। देखिए अगर आप डेली व्लॉगिंग करते हैं तो आपको इसे परचेस करना चाहिए, क्योंकि आप gimbal से डेली व्लॉगिंग नहीं कर सकते। ये वजन में काफी हल्का होता है, इसलिए आप लंबे टाइम तक अपनी व्लॉगिंग ईजिली कर सकते हैं। बट gimbal के अंदर थोड़ा वजन ज्यादा होता है, इसलिए थोड़ी देर व्लॉगिंग करने के बाद आपके हाथ में जो यहाँ पर पेन होने लगता है। और ये ज्यादा महंगा भी नहीं है, इसलिए इसका भी एक प्लस पॉइंट बनता है। हाँ, अगर आप थोड़ा प्रोफेशनल लेवल पे जाना चाहते हैं तो आप gimbal का यूज कर सकते हैं। कई बार हमें अच्छे शॉट लेने होते हैं, अच्छी वीडियो बनानी होती है, ट्रैवल कर रहे हैं वहाँ पर हमें वीडियो बनानी होती है, तो वहाँ पर जो gimbal काफ़ी अच्छा काम आता है, क्योंकि अगर आप ट्रैवल करें और इससे वीडियो बनाते हैं तो काफ़ी हिलता है और हमारी वीडियो अच्छे से रिकॉर्ड नहीं हो पाती है। तो उस हिसाब से यहाँ पर जो है आप अपने gimbal से जो वीडियो को शूट कर सकते हैं। कई बार हमें अपने प्रोडक्ट का रिव्यू करना होता है तो वहाँ पर भी आप gimbal से अच्छे स्पिन शॉट ले सकते हैं, अच्छी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो कई जगह जो gimbal अच्छा काम आता है, बट आप जो है डेली और लंबे टाइम तक जो है लगातार इस पर काम नहीं कर सकते हैं। और, और भी काफ़ी चीज़ें जैसे gimbal को चार्ज करना पड़ता है, इसको अलग से इसके पाउच के अंदर कैरी करना पड़ता है, कैरी करते हैं तब सभी चीज़ों को अलग करके रखना पड़ता है। लाइक जैसे कि इसका जो ये होल्डर है, मोबाइल का जो क्लैंप है, इसको अलग करना पड़ता है, नीचे का जो ट्राइपॉड है इसको भी अलग रखना पड़ता है, इसको फोल्ड करना पड़ता है। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं। और अगर आप इससे वीडियो शूट करते हैं, आपको कहीं पर भी शूट करना है, सिंपली निकाला, फोन क्लैंप किया और वीडियो स्टार्ट कर दिया, तो ऐसा आप इसके अंदर नहीं कर सकते। आपको कम से कम भी बीस से पच्चीस सेकंड लगते हैं इसको ऑन करने में, और उस हिसाब से जो है तो दोनों के जो है प्लस और माइनस पॉइंट है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर आप डेली ब्लॉगिंग करते हैं तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, और थोड़ा प्रोफेशनल लेवल पे जाना चाहते हैं, आपका बजट भी अच्छा है, तो आप इसको भी परचेस कर सकते हैं। तो I hope कि आज का वीडियो आपको काफ़ी अच्छा और यूजफुल लगा होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बता देना। मिलते हैं फ्रेंड ऐसी एक और नेक्स्ट वीडियो में।